Hello everyone, this is Rahul Bhardwaj and I welcome you all to Pathfinder. आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे UNWTO, that is United Nation World Tourism Organization, इसकी तरफ से जो Best Tourism Village वाली category है, इसमें जो अवार्ड दिए जाते हैं उसके लिए तीन Indian Villages को नॉमिनेट किया गया है। कौन-कौन से ये इंडिया के विलेजेस हैं जिनको नॉमिनेट किया गया है? एक बहुत ही इंटरेस्टिंग यहाँ पे है जो, uh, विस्लिंग विलेज ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, वो भी यहाँ पे होगा। विलेजेस पे जाने से पहले हम इस अवार्ड की बात करते हैं। Uh, world tourism organization ये यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड, uh, एजेंसी आपकी है और इसका ओवरऑल ऑब्जेक्टिव आप देखेंगे, जैसा नाम से पता चल रहा है, तो, uh, एक तरह का आपका टूरिज्म को प्रमोट करने का, uh, जो पूरा पॉलिसी रिलेटेड फ्रेमवर्क है वो सारा यहाँ पे रहेगा। टूरिज़्म के अंदर ये चाह रहे हैं कि एक रिस्पॉन्सिबल, सस्टेनेबल और यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल टूरिज़्म प्रमोट किया जाए, क्योंकि टूरिज़्म को लेके काफ़ी सारे कंसर्न ये रहते हैं। टूरिज़्म की वजह से कई कई बार एनवायरनमेंट को नुकसान होता है, कई बार इस तरीके के आपके डेवलपमेंट किए जाते हैं जो कि ओवरऑल, अ, लार्जर कॉन्टेक्स्ट के अंदर सस्टेनेबल नहीं होते। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये, अ, एक इंटरनेशनल, अ, फ्रेमवर्क प्रोवाइड करा रहा है किस तरह से हम टूरिज़्म को ज़्यादा सस्टेनेबल बना सकते हैं, रिस्पॉन्सिबल बना सकते हैं, इथिकल वैल्यूज़ को क्रिएट कर सकते हैं। तो उस पर्पज़ से UNWTO आपका ये ऑर्गेनाइजेशन है। इसका हेडक्वार्टर आपका मैड्रिड स्पेन के अंदर है और मेंबर की अगर हम बात करेंगे तो मेंबर स्टेट्स भी हैं, मतलब कंट्रीज़ भी यहाँ पे रहेंगे। अराउंड, uh, यू हैव 159 स्टेट्स। इसके अलावा काफ़ी सारे एसोसिएट मेंबर और एफिलिएट मेंबर्स हैं। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर का भी पार्टिसिपेशन है, काफ़ी सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस भी यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं और टूरिज्म एसोसिएशंस भी पार्टिसिपेट यहाँ पे कर रही हैं। अब जैसा हमने बात किया कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को प्रमोट करना इसका एक ऑब्जेक्टिव है, तो यहाँ पे आप देखेंगे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है टोटल 17 गोल्स हैं जिनको हमें 2030 तक अचीव करना है। सभी देशों के लिए ये गोल्स हैं। तो उसी में से गोल नंबर 8 जो है, जो decent work and economic growth की बात करता है, उसी का एक टारगेट है that is, uh, promoting the beneficial and sustainable tourism. तो इसी टारगेट को अचीव करने के लिए यहाँ पे इनका ऑब्जेक्टिव रहेगा कि हम ऐसा टूरिज़्म प्रमोट करें जो कि हमें सस्टेनेबल टूरिज़्म की तरफ लेके जाए, मतलब कि जो जॉब्स भी क्रिएट कर रहा है, अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट कर रहा है और ओवरऑल जो है वहाँ पे लोग जो हैं उनके लिए वेलबींग भी क्रिएट कर रहा है, एनवायरनमेंट की सस्टेनेबिलिटी को भी प्रमोट कर रहा है। तो इसी हिसाब से इसका जो ये अवार्ड है Best Tourism Village वाला, UNWTO का ये जो इनिशिएटिव है, यहाँ पे ये, अ, इस अवार्ड के थ्रू बेसिकली जो best of the best rural tourism destination है, जो इस तरह का एग्जाम्पल सेट कर रही हैं कि हाँ जॉब्स भी प्रोवाइड करा रही हैं, टूरिज्म के लिए आपके स्कोप भी बहुत ज़्यादा दे रही हैं और एक, अ, वहाँ पे जो लोकल लोग रह रहे हैं उनकी वेलबींग को भी इंश्योर कर रही है। इस तरह की वैल्यूज़ आपकी, अ, जो भी आपका जो विलेज है वहाँ की जो वैल्यूज़ हैं, वहाँ का जो हेरिटेज है, कल्चर है, उसको भी प्रोटेक्ट कर रही हैं, प्रमोट कर रही हैं। फाइन। तो इस तरह से आप देखोगे तो ये Best Tourism Village के अंदर इस तरह के विलेजेस को आपका, अ, एक्नॉलेज किया जाता है जो कि हर तरह से सस्टेनेबल है, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, सोशल और एनवायरमेंटल। फाइन। तो इंडिया के तीन विलेज हैं जिनको यहाँ पे नॉमिनेट किया गया है और कौन-कौन से ये विलेज हैं, क्या इनकी खास बात है, ये यहाँ पे हम देखते हैं।
आगे बढ़ने से पहले this is a brief introduction about me. My name is Rahul Bhardwaj. ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इस पर आपको पीडीएफ मिल जाएगा, इसके लिए आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट आपके लिए अनाउंसमेंट है कि Unacademy के सब्सक्रिप्शन की प्राइस आपकी टेन परसेंट से और रिड्यूस कर दी गई है। अभी आपको ये ट्वेंटी परसेंट ऑफर किया जा रहा है, जिसमें आपका जो सब्सक्रिप्शन प्राइस है फॉर एग्जांपल जीएस के लिए अगर आप जा रहे हैं सो, आ, ये आपका पहले फोर्टी नाइन थाउजेंड था, ये आपका फोर्टी फोर पे आ गया है। और यहाँ पे आप जब कोड यूज़ करते हैं फॉर एग्जांपल RBLIVE या एजुकेटर कोड जब यूज़ कर रहे हैं तो आपकी जो प्राइस है वो फिर से टेन परसेंट से रिड्यूस हो जाती है। तो ये आप बेनिफिट यहाँ पे ले सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीन ये जो विलेजेस हैं इनकी हम बात करें तो पहला जो विलेज है that is Ladpura खास। ये आपका जो है ओरछा के पास में आपका स्थित है और ये टीकमगढ़ डिस्ट्रिक्ट है जो कि झांसी के पास में है, जैसा आपको यहाँ पे दिख पा रहा है। So as you can see here, ये जो आपका है लाडपुरा खास विलेज, that is यहाँ पे बेसिकली गवर्नमेंट जो है ऑफर कर रही है डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स को यहाँ पे ऑफर किया जा रहा है। और जो टूरिस्ट हैं उनको एक तरह का जो लोकल टेस्ट है with the help of variety of ways, जैसे फूड हो गया, ड्रेस हो गया, कस्टम ट्रेडिशन, इन सब के थ्रू वहाँ पे ऑफर किया जा रहा है। Apart from this Madhya Pradesh government कह रही है कि हम ऐसे हंड्रेड विलेजेस को डेवलप करने वाले हैं in the next five years. और इसके अंदर जो पॉपुलर डेस्टिनेशन है that is Orchha, Khajuraho, Mandu, Sanchi, Pachmarhi and many ecological okay tourism based destinations are also there, Panna, Bandhavgarh, Sanjay Dubri etcetera. ये सारी डेस्टिनेशंस आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। जैसा ये आपको लोकेशन दिख रहा है झांसी के पास में, बेसिकली डिस्ट्रिक्ट आप देखोगे टीकमगढ़ डिस्ट्रिक्ट लग रहा है। नेक्स्ट जो विलेज है that is Kongthong village. ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। कॉन्गथोंग विलेज की लोकेशन आप देख सकते हैं नॉर्थ ईस्ट के अंदर। You have ईस्ट खासी जहाँ पे यह आपको मिल रहा है, और इसे आपका इंडिया का विस्लिंग विलेज के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो मदर्स होती हैं वो अपने बच्चों को एक ट्यून से बुलाती हैं इंस्टीड ऑफ ए नेम। जैसे ये ट्यून्स हो गया, इस तरह की ट्यून्स जो है क्रिएट की जाती है बच्चों को पुकारने के लिए, पॉपुलर जो घर पे नाम होते हैं उसकी जगह। इसलिए हम यहाँ पे इसे whistling village of the India के नाम से भी जानते हैं। कॉन्गथोंग इस विलेज का नाम है। और अगर हम विलेज की बात करें तो इस विलेज के भी दो नाम हैं, एक तो कॉन्गथोंग हो गया, रेगुलर नाम है। इसके अलावा सॉन्ग नेम्स भी हैं इसके, शॉर्ट सॉन्ग नेम और लॉन्ग सॉन्ग नेम भी हैं। जैसे कि म्यूजिकल नेम्स के अंदर आपका Jingravi is there, I hope I am pronouncing it right. और short song is normally used at home, the longer names are used in the forest to keep away the evil spirits. तो इसका एक वहाँ पे ये भी सिग्निफिकेंस है उनकी लाइफ के अंदर कि जो एविल स्पिरिट्स हैं वो यहाँ से दूर रहती हैं इन सॉन्ग्स को यूज़ करने से। तो ये कॉन्गथोंग विलेज है, इसको भी आपका नॉमिनेट किया गया है बेस्ट विलेज टूरिज्म का ये जो अवार्ड है इसके लिए। And apart from this third one is situated in the Telangana. ये जो आपको लोकेशन यहाँ पे दिख पा रहा है।
यह है आपका भूदान पोचमपल्ली विलेज। भूदान आ, आपको याद आ रहा होगा, भूदान जो आपका मूवमेंट था उससे रिलेटेड ये है। भूदान मूवमेंट में आ, जो आचार्य विनोबा भावे थे उन्होंने 1951 में स्टार्ट किया था। इसमें यह था जिन लोगों के पास में ज़्यादा लैंड है, एक्स्ट्रा लैंड है, वो अपनी सरप्लस लैंड को लैंडलेस जो लोग हैं उनको ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक है, गिफ्ट कर देंगे। तो इस भूदान मूवमेंट की शुरुआत आपके पोचमपल्ली विलेज से होती है और ये पोचमपल्ली विलेज आज तेलंगाना में आपका सिचुएटेड है। इस पोचमपल्ली विलेज को यहाँ की जो इकत साड़ीज़ हैं, हैंड वुवन जो साड़ीज़ हैं, उसके लिए जाना जाता है। जैसा ये आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये आपकी पोचमपल्ली साड़ी है या पोचमपल्ली इकत भी इसे कहा जाता है। और यहाँ पे काफ़ी सारी इसके रिगार्डिंग काफ़ी सारी मील्स सिचुएटेड हैं। और यहाँ पे एक यूनिक पैटर्न आपको देखने को मिलेगा, geometrical pattern in ikat style, और डाइंग वगैरह आपकी की जाती है। ये आपका ऑलरेडी जीआई सर्टिफाइड है, ओके, और 2005 में इसको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग यहाँ पे मिला हुआ है। तो ये बेसिकली तीन विलेजेस हैं जिनको यहाँ पे नॉमिनेट किया गया है। और अगर इनमें से कोई भी village best tourism, best village tourism का अवार्ड बैक करता है UNWTO के अंदर, तो ये बहुत बड़ी बात होगी इंडिया के जो रूरल टूरिज्म सेक्टर है उसके लिए। इंडिया टूरिज्म को प्रमोट करने की बहुत कोशिश कर रहा है। रीज़न ये है कि टूरिज्म जो एक तरह की सर्विस इंडस्ट्री है, इंडिया के जीडीपी में इसका कंट्रीब्यूशन है काफ़ी ज़्यादा। And one of the largest foreign exchange earners, जो फॉरेन एक्सचेंज हमारे को आता है उसकी अर्निंग में भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर फॉरेन टूरिस्ट इंडिया में आ रहे हैं तो फॉरेन एक्सचेंज के लिए अर्निंग का काम कर रहा है। इसके अलावा जीडीपी में कंट्रीब्यूशन देखेंगे अगर तो लगभग सात प्रतिशत एट प्रेजेंट कंट्रीब्यूशन है। और यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि आने वाले छः से आठ साल के अंदर ये जो कंट्रीब्यूशन है ये दस प्रतिशत तक बढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा जॉब की हम बात करें, इंडिया में जितने लोग एम्प्लॉयड हैं उसमें से एट परसेंट को आपका टूरिज़्म जो इंडस्ट्री है ये जॉब प्रोवाइड कर रही है। टूरिज़्म का मल्टीप्लायर इफेक्ट भी होता है। फॉर एग्जांपल कोई ऐसा टाउन या कोई ऐसा गांव ही हम बात करें, रूरल टूरिज़्म की हम बात कर रहे हैं, ऐसे रूरल एरिया में अगर टूरिज़्म डेवलप किया जाता है जो एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से सस्टेनेबल है, और वहाँ पे जैसे रूरल होम स्टे आपने डेवलप किए तो जो लोग हैं, लोकल लोग हैं, उनके लिए जॉब्स क्रिएट होती हैं, इनकम अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो रही हैं, वहाँ पे बेटर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ओवरऑल लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ भी इंप्रूव होगी, इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमें बेनिफिट होगा। This is all about this lecture. You can get the PDF of this session on this Telegram group. इसके अलावा इस टेलीग्राम ग्रुप पे आप मुझसे भी कनेक्ट हो सकते हैं और बहुत सारे फ्री सेशन हैं जिनका भी आप बेनिफिट ले सकते हैं। इंपॉर्टेंट आपके लिए अनाउंसमेंट है कि आपकी जो प्राइसेस है उस पर टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट ऑफर किया जा रहा है। तो आपको जो अभी प्राइसेस अपडेट होंगी वो टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ अपडेट हो रही हैं, जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इस पर भी आप दस परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट ले सकते हैं by using the educator code here RBLIVE. और इसके अलावा केवल ऑप्शनल के लिए जा रहे हैं तो ये केवल ऑप्शनल के प्लान्स आपके सामने हैं। और पंद्रह सितंबर से नए बच्चे जो स्टार्ट हैं इनके लिए आप जा सकते हैं, अपना कोर्स पूरा कर सकते हैं। हर संडे आपका UPSC कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट होता है, इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, फ्री टेस्ट सीरीज का भी बेनिफिट ले सकते हैं। That's all for today. Don't forget to like, share and subscribe. All the best. Have a great day.